हेलो एवरीवन, स्वागत है SBSV Academy के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, Types of antenna की वीडियो लेक्चर सीरीज में आज हम एक और महत्वपूर्ण antenna horn antenna के बारे में जानेंगे कि horn antenna क्या होता है या कैसे काम करता है, इसके एडवांटेज, डिसएडवांटेज और एप्लीकेशन के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि horn antenna क्या होता है। Horn antenna एक प्रकार का पॉपुलर microwave antenna है जिसे विशेष रूप से माइक्रोवेव आवृत्तियों के लिए डिजाइन किया गया है। दोस्तों, जो horn antenna होता है वह बेसिकली वेवगाइड का ही मॉडिफाई रूप होता है, जिसका उपयोग हम सिग्नल को रेडिएट करने के लिए करते हैं। और दोस्तों, horn antenna जो होता है वह एक microwave antenna होता है जिसे विशेष रूप से माइक्रोवेव आवृत्तियों के लिए ही डिजाइन किया गया है। antenna का अंत चौड़ा या सींग के आकार में होता है। इस संरचना के कारण बड़ी प्रत्यक्षता होती है ताकि उत्सर्जित संकेत को लंबी दूरी तक आसानी से प्रेषित किया जा सके। और इसमें क्या होता है, जो horn antenna होता है उसकी जो संरचना होती है उसमें उसका जो अंत होता है उसको चौड़ा या सींग के आकार में रखा जाता है और इसी संरचना के कारण जिसकी जो डायरेक्टिविटी होती है वह हाई होती है। और दोस्तों, जो horn antenna होता है उसकी जो संरचना होती है वह इसलिए ऐसी रखी जाती है ताकि जो उत्सर्जित संकेत होते हैं उनको लंबी दूरी तक आसानी से प्रेषित किया जा सके। Horn antenna microwave frequency में काम करते हैं, इसलिए इन antenna की फ्रिक्वेंसी रेंज सुपर हाई या अल्ट्रा हाई होती है, जो 300 मेगाहर्ट्ज़ से 30 गीगाहर्ट्ज़ तक होती है। और दोस्तों, जो horn antenna होते हैं वह माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी में काम करते हैं, इसलिए दोस्तों जो horn antenna होते हैं उनकी जो फ्रिक्वेंसी रेंज होती है वह सुपर हाई या अल्ट्रा हाई होती है, जो कि 300 मेगाहर्ट्ज़ से 30 गीगाहर्ट्ज़ तक होती है। तो दोस्तों, जो horn antenna होते हैं वह 300 मेगाहर्ट्ज़ से 30 गीगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी रेंज पर कार्य करते हैं। दोस्तों, यह फिगर आपको horn antenna का फिगर दिखाया गया है। दोस्तों, इसमें क्या होता है, इसमें जो हमारी वेव गाइड होती है उन्हीं को ही फ्लेयर्ड कर दिया जाता है, मतलब फैला दिया जाता है। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो हमारी वेव गाइड होती है उन्हीं को ही फ्लेयर्ड या फैला दिया जाता है। Horn antenna को समझने से पहले आप हमारे वेव गाइड के इस वीडियो लेक्चर को अवश्य देखें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ताकि आपको horn antenna आसानी से समझ में आ सके। तो दोस्तों देख लेते हैं कि जो horn antenna होता है वह कैसे कार्य करता है। दोस्तों, जैसा कि अभी आपको हमने बताया कि जो horn antenna होता है वह वेवगाइड का ही मॉडिफाई रूप होता है, जिसका उपयोग सिग्नल के प्रसारण के लिए किया जाता है।
और दोस्तों आप जानते हैं कि जो वेव गाइड होती हैं उनका एक सिरा एक्साइटेड होता है तो फील्ड जनरेट होती है। और दोस्तों आमतौर पर वेव गाइड के साथ साथ फ्री स्पेस में भी क्षेत्र समान रूप से ऑपरेट होते हैं। और इसमें क्या होता है, जब जो ट्रेवर्सिंग फील्ड होती है वह वेव गाइड के अंत में जब पहुंचती है तो यह भी उसी तरीके से फैलती है, लेकिन ह्यूजन के प्रिंसिपल के कारण जो लहरें होती हैं वह बाद में फैलने लगती है। और दोस्तों horn antenna की इस संरचना के कारण अंत में हमें गोलाकार तरंगाग्र प्राप्त होते हैं। और दोस्तों इसमें क्या होता है, जैसा कि आप जानते हैं कि फ्री स्पेस की जो इम्पीडेंस होती है वह वेव गाइड की इम्पीडेंस से अलग होती है, इसीलिए प्रतिबिंब को कम करने के लिए वेव गाइड की फ्लेयरिंग की जाती है। दोस्तों जो horn antenna होता है उसका यूज हम इसलिए ही करते हैं कि जो रिफ्लेक्शन होता है उसको कम किया जा सके, और इसमें जो रिफ्लेक्शन होता है उसको कम करने के लिए हम वेव गाइड की फ्लेयरिंग कर देते हैं, मतलब वेव गाइड्स की दीवारों को फैला देते हैं। दोस्तों फ्लेयरिंग करने से क्या होगा, फ्लेयरिंग करने से न केवल इसकी इम्पीडेंस मैचिंग अच्छी होगी बल्कि उच्च डायरेक्टिविटी और नैरो बीम विड्थ भी प्राप्त होती है। इसीलिए दोस्तों जो वेव गाइड होती हैं उनको फ्लेयर करके horn antenna के रूप में बना दिया जाता है। दोस्तों अब हम देख लेते हैं टाइप्स ऑफ horn antenna के बारे में, horn antenna के कुछ प्रकार के बारे में। तो इसमें जो फिगर ए है वह सेक्टोरल horn antenna का फिगर दिखाया गया है। दोस्तों सेक्टोरल horn antenna क्या होता है, जो सेक्टोरल horn antenna होता है उसमें जो फ्लेयरिंग की जाती है वह वेवगाइड की एक दीवार के साथ की जाती है। मतलब दोस्तों जो सेक्टोरल horn antenna होता है उसमें जो वेवगाइड होती है उसकी केवल एक ही दीवार को फ्लेयर कर दिया जाता है, मतलब फैला दिया जाता है। और जो फिगर बी है वह पिरामिडल horn टाइप antenna का फिगर दिखाया गया है। दोस्तों पिरामिडल horn टाइप antenna क्या होता है, इसमें जो फ्लेयरिंग की जाती है वह वेवगाइड की दोनों दीवारों के साथ की जाती है। मतलब दोस्तों इसमें जो वेवगाइड होती है उनकी दोनों दीवारों को फ्लेयर्ड या फैला दिया जाता है। और दोस्तों जो फिगर सी है वह सर्कुलर horn टाइप antenna का फिगर दिखाया गया है। सर्कुलर horn antenna को हम कोनिकल horn antenna के नाम से भी जानते हैं। इसमें दोस्तों सर्कुलर वेवगाइड का यूज किया जाता है, लेकिन जो सेक्टोरल और पिरामिडल horn antenna होते हैं उनमें रेक्टेंगुलर वेवगाइड का यूज किया जाता है। दोस्तों अब हम देखेंगे एडवांटेज ऑफ horn antenna के बारे में कि horn antenna के क्या लाभ होते हैं। These antenna can operate over a wide bandwidth, wide range of frequencies since they don't have resonant element. ये जो antenna होते हैं वो विस्तृत बैंडविड्थ पर ऑपरेट करते हैं और विस्तृत आवृत्ति रेंज की श्रृंखला पर काम कर सकते हैं क्योंकि इसमें कोई भी रेजोनेंट एलिमेंट नहीं होता है। डिजाइनिंग इज ए सिंपल, और इनकी जो डिजाइनिंग होती है वह आसान होती है। They are also simple to connect to the waveguide and a coaxial feeder. और जो horn antenna होते हैं उनको वेवगाइड और कोएक्सियल फीडर से आसानी के साथ कनेक्ट किया जा सकता है। These antennas have a low S W R.
दोस्तों, जो horn antenna होता है, इनका जो स्टैंडिंग वेव रेशियो होता है वह लो होता है। गुड इम्पीडेंस मैचिंग, और इनकी जो इम्पीडेंस मैचिंग होती है वह अच्छी होती है। Small minor lobes can be formed, और इसकी जो माइनर लोब्स होती हैं वह छोटे होते हैं। बेटर डायरेक्टिविटी, और इनकी जो डायरेक्टिविटी होती है वह बेटर होती है। अवॉइडेड स्टैंडिंग वेव्स, और ये स्टैंडिंग वेव्स को अवॉइड करते हैं। दोस्तों, अब हम देख लेते हैं डिसएडवांटेज ऑफ horn antenna के बारे में। These antenna will radiate energy in spherical wave front shape. Thus this antenna does not provide a directive or sharp beam. ये जो antenna होते हैं वो गोलाकार तरंग के रूप में एनर्जी को रेडिएट करते हैं, इसलिए ये जो antenna होते हैं वो बेटर डायरेक्टिविटी और शार्प बीम प्रदान नहीं करते हैं। Flare angle design will decide the directivity, और दोस्तों जो फ्लेयर एंगल का डिज़ाइन होता है वह डायरेक्टिविटी को डिसाइड करता है। The antenna's directivity depends on the flare angle, और जो horn antenna की डायरेक्टिविटी होती है वह फ्लेयर एंगल पर डिपेंड करती है। दोस्तों, अब हम देख लेते हैं horn antenna के एप्लीकेशन के बारे में। These are used mainly for astronomical studies. जो horn antenna होते हैं उनको मुख्य रूप से खगोलीय अध्ययन के लिए ही यूज किया जाता है। These are used in microwave based applications, और इनका जो यूज होता है वह माइक्रोवेव बेस्ड अनुप्रयोगों के लिए भी किया जाता है। These can be used as a feed element, और इनका यूज फीड एलिमेंट के रूप में भी किया जाता है। These are used in laboratories to measure different antenna parameters. दोस्तों, जो horn antenna होता है उनका उपयोग प्रयोगशाला में विभिन्न antenna के पैरामीटर्स को मेज़र करने के लिए भी किया जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।